हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज आपको सबसे पहले तो Haryanaday की शुभकामनाएँ आपको और आपके परिवार को। आपको पता ही होगा कि Haryanaday हम किस लिए मनाते हैं, क्योंकि आज हरियाणा का स्थापना हुई थी, आज हरियाणा का बर्थडे है। और आज कौन सा बर्थडे है? फिफ्टी फिफ्थ, आपको पता ही होगा फिफ्टी फिफ्थ बर्थडे आज हरियाणा का। अगर हम बात करें Haryanaday पर, तो आज मैं आपको हरियाणा के बारे में बहुत सारी जानकारी देना चाहता हूँ। हमारे हरियाणा के अंदर 22 डिस्ट्रिक्ट्स हैं बेटा, और मैं आज आपको हर एक district के बारे में एक बात बताऊंगा। तो हम स्टार्ट करेंगे पंचकुला से। हम स्टार्ट करेंगे बच्चों, पंचकुला से स्टार्ट करेंगे हम। तो देखिए जो पंचकुला है, अगर इसके बारे में बात करूं मैं, तो ये सबसे कम इसके अंदर पॉपुलेशन है पंचकुला के अंदर। पंचकुला के अंदर क्या है बेटा, सबसे कम पॉपुलेशन है, ठीक है। एक इसके लिए सबसे इसकी खास बात है ये। उसके बाद बात आती है अम्बाला की। अगर हम अम्बाला की बात करें, अम्बाला को हम बोलते हैं साइंस सिटी या अपरेटस सिटी, साइंस सिटी या अपरेटस सिटी, क्योंकि यहाँ से ही सारे हमारे जो साइंस के अपरेटस हैं वो बनते हैं और पूरे वर्ल्ड के अंदर ट्रांसफ़र किए जाते हैं। उसके बाद बात करते हैं कुरुक्षेत्र की। कुरुक्षेत्र के बारे में अगर हम बात करें, आपको बहुत सारी बातें पता हैं। ये एक धर्म नगरी के नाम से जाना जाता है, या यहाँ पर महाभारत का युद्ध हुआ था। तो मैं आपको एक ख़ास बात और बताता हूँ कुरुक्षेत्र के बारे में कि कुरुक्षेत्र के अंदर भारत की सबसे बड़ी और एशिया की दूसरी अनाज मंडी है, वो लाडवा के अंदर है बेटा, और लाडवा कुरुक्षेत्र के अंदर आता है। उसके बाद बात करते हैं हम कैथल की। कैथल हमारी district है और हम कैथल से ही हैं। तो कैथल को ऐसा माना जाता है कि भगवान हनुमान का जन्म जो कैथल में हुआ था, तो ये कैथल की एक खास विशेषता रहेगी। उसके बाद बात करते हैं हम जींद की। जींद को हरियाणा का हार्ट बोला जाता है, हरियाणा का दिल बोला जाता है। दिल जींद को क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये आप देख पा रहे हो मैप के अंदर हरियाणा के बिल्कुल सेंटर में है, और सबसे ज़्यादा जो बाउंड्री है जींद की अदर district के साथ लगती है। उसके बाद बात करते हैं हम फतेहाबाद की। फतेहाबाद की अगर बात करें, फतेहाबाद को हम बोलते हैं बेटा pink city of Haryana, pink city of Haryana Fatehabad को बोला जाता है। उसके बाद मैं बात करता हूँ सिरसा की। सिरसा एक ऐसा district है जहाँ का एरिया सबसे ज़्यादा है। सिरसा का एरिया क्या सबसे ज़्यादा है, और यहाँ की जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो सबसे कम है। यानी कि पॉपुलेशन डेंसिटी का मीनिंग आप समझ सकते होंगे कि एरिया ज़्यादा है और पॉपुलेशन कम है, सिर्फ सिरसा में ऐसा है। उसके बाद बात करते हैं हम हिसार की। हिसार को स्टील सिटी के नाम से जाना जाता है। तो दूसरा नाम क्या रहेगा इसका? Steel city Hisar.
उसके बाद बात करता हूँ मैं भिवानी की। भिवानी की अगर बात करें हम तो भिवानी के बारे में जो एक ख़ास बात भिवानी को है कि सबसे ज़्यादा आज तक जो अर्जुन अवार्ड जीते गए हैं खेल के अंदर, वो भिवानी वालों ने जीते हैं सबसे ज़्यादा। अर्जुन अवार्डी कहाँ पर हैं? भिवानी के अंदर हैं। उसके बाद मैं बात करता हूँ दादरी। दादरी का जो नेम है वो चरखी दादरी बोलते हैं और ये हमारा ट्वेंटी सेकेंड district बना था। लेटेस्ट district कौन सा हमारा? चरखी दादरी है। इसके बारे में आप ऐसे समझ सकते हैं, याद रख सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं महेंद्रगढ़ की। महेंद्रगढ़ के बारे में अगर बात करें, महेंद्रगढ़ जो हमारा district है, ये क्या है कि हमारा जो इसको बोल सकते हैं मिनरल district हमारा ये हरियाणा का, जो सारे मिनरल हैं वो महेंद्रगढ़ में मिलते हैं बच्चों। उसके बाद मैं बात करता हूँ रेवाड़ी की। रेवाड़ी को कई नामों से जाना जाता है, वीरभूमि, सैनिकों का घर और पीतल नगरी। तो ये रेवाड़ी पर हम पहुँच गए हैं, रेवाड़ी हमने कर दिया है। उसके बाद बात करते हैं हम मेवात की। मेवात की अगर हम बात करें तो मेवात के बारे में सबसे अच्छी बात जो मेरे को लगी है वो ये है कि यहाँ की जो लिटरेसी है सबसे कम है, पर यहाँ की जो सेक्स रेशियो है वो सबसे ज़्यादा है पूरे हरियाणा के अंदर। पूरे हरियाणा के अंदर जो सेक्स रेशियो कहाँ की ज़्यादा है बेटा, किस district की ज़्यादा है? मेवात की ज़्यादा है। उसके बाद बात करता हूँ मैं पलवल की। पलवल के बारे में अगर आपको, पलवल को बोला जाता है बच्चों स्कूल और हॉस्पिटल, स्कूल और हॉस्पिटल का हाउस, यानी कि सबसे ज़्यादा स्कूल और हॉस्पिटल कहाँ पर है? पलवल में है। उसके बाद बात करता हूँ मैं फरीदाबाद के बारे में। फरीदाबाद का जो क्षेत्रफल है सबसे कम है, सबसे कम यानी कि जो एरिया है फरीदाबाद का वो सबसे कम है और पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे ज़्यादा है यहाँ की। यहाँ पर एरिया कम है और पीपल ज़्यादा रहते हैं, भीड़ भाड़ वाला अपना district रहता है ये। उसके बाद बात करता हूँ मैं गुरुग्राम की। गुरुग्राम के अंदर अगर एक बात आपको मैं बताता हूँ, देखिए इसकी जो लिटरेसी है सबसे ज़्यादा है, यानी कि यहाँ पर पढ़े लिखे लोग सबसे ज़्यादा रहते हैं गुरुग्राम में, अपने पूरे हरियाणा की अगर बात करें हम। पर सेक्स रेशियो यहाँ का सबसे ज़्यादा आपका सबसे कम कहाँ का है? गुड़गांव का है। तो आप सोचिए इस बारे में क्या रहता होगा, जो पढ़े लिखे लोग हैं वहाँ का सेक्स रेशियो सबसे कम है। सेक्स रेशियो की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ, आपको समझ में आ रही है बात, भाई जो लड़कियाँ हैं वो हंड्रेड वन थाउजेंड बॉयज़ के ऊपर कम है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं हम झज्जर की। झज्जर पे पहुँच चुके हैं हम। झज्जर को बोला जाता है बेटा शहीदों का शहर। यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा शहीद हुए हैं वो झज्जर के हुए हैं। आप पूरा अपना हिस्ट्री अगर पढ़ेंगे उसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद बात मैं करता हूँ रोहतक की। रोहतक को बोलते हैं शुगर सिटी।
क्या बोलते हैं इसको, शुगर सिटी, यानी कि यहाँ पर जो आपकी शुगर है या आप बोल सकते हो गन्ना है, सबसे ज़्यादा रोहतक में लगाया जाता है। उसके बाद सोनीपत, सोनीपत को बोलते हैं बेटा एजुकेशन हब। अपने जो हरियाणा का एजुकेशन हब है वो कहाँ पर है, सोनीपत है, क्योंकि यहाँ पर आपको देखने को सबसे ज़्यादा कॉलेज और स्कूल जो हैं आपको सोनीपत के अंदर मिलेंगे। पानीपत, अगर हम पानीपत की बात करें, पानीपत के बहुत सारे नाम हैं। इसको युद्ध का अखाड़ा ही बोला जाता है कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा युद्ध हुए हैं। इसको बुनकरों का शहर भी बोला जाता है। बुनकरों का मीनिंग में यहाँ पर इंग्लिश में अगर बात करें कि यहाँ पर जो हैंडलूम्स हैं झज्जर, इसके पानीपत के अंदर, सॉरी पानीपत के अंदर जो हैंडलूम है सबसे ज़्यादा है। और यहाँ का जो कंबल है पूरे आपके जो इंडिया में फेमस है जो कंबल यहाँ से है, और 75% इंडियन आर्मी के जो कंबल है वो पानीपत से ही एक्सपोर्ट होते हैं। उसके बाद आ जाइए करनाल के ऊपर। करनाल जो हमारी जो district है, करनाल को बोला जाता है बेटा धान का कटोरा। धान का कटोरा का मीनिंग क्या है, यहाँ पर आपकी जो राइस हैं सबसे ज़्यादा करनाल के अंदर होते हैं। जो करनाल का बासमती राइस है वो पूरे वर्ल्ड के अंदर फेमस है। आप इसका हब है हमारे यहाँ पर तरावड़ी के अंदर, वो करनाल district में आती है बेटा। उसके बाद बात करते हैं यमुनानगर की। यमुनानगर को पेपर सिटी के नाम से जाना जाता है, ग्रीन सिटी ऑफ Haryana के नाम से जाना जाता है। पेपर सिटी के नाम से जानते हैं और ग्रीन सिटी ऑफ Haryana के नाम से जानते हैं। तो ये आपकी 22 district थी और उनके बारे में मेरी जो 22 आपके पॉइंट्स थे, मैंने आपको सबकी एक एक अच्छी बात बताई है बेटा सभी district की। तो आप हरियाणा के बारे में ज़रूर पढ़ें और पढ़ते रहें, क्योंकि ये आपका अपना स्टेट है और बड़ा अच्छा स्टेट है। आपको पता ही है अपना कितना यहाँ का अच्छा एनवायरनमेंट रहता है, कितने लोग अच्छे यहाँ के हैं। तो बेटा आपको सभी को फिर एक बार से बधाई हो Haryanaday की, आपको और आपके परिवार को। ओके बेटा, thank you.